हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद से बहुत सारा प्यार कर रहे होंगे। एंड यार खुद से प्यार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक आप खुद से प्यार नहीं करेंगे, अपनी इंपॉर्टेंस नहीं समझेंगे ना, इस दुनिया में कोई भी आपकी इंपॉर्टेंस नहीं समझेगा और ना ही आपसे प्यार करेगा। तो प्लीज़ पहले, सबसे पहले खुद से प्यार कीजिए, खुद के बारे में सोचिए, ओके? आप इस दुनिया में अगर आए हैं, यूनिवर्स ने आपको इस दुनिया में भेजा है, तो you know कोई काम ऐसा ज़रूर है जो कोई और नहीं कर सकता, सिर्फ आप कर सकते हैं, है ना? तो इस बात का ध्यान रखिएगा। एंड uh, चलिए देखते हैं कि aapke partner के मन में आपके लिए क्या है, कैसी फीलिंग्स हैं, क्या सोचते हैं आपके बारे में। आपके सामने तीन नंबर्स हैं, वन टू थ्री। आपको इनमें से कोई सा भी एक नंबर सच्चे मन से अपने partner का नाम लेकर चुनना है। आप चाहें तो तीन पार्टनर्स के बारे में, तीन पर्सन के बारे में जान सकते हैं। तीन नंबर में से एक एक नंबर चुनकर हर नंबर पर अपने पार्टनर्स का एक का नाम सोचिए, अपने partner का, पर्सन का, जिसका भी आप जानना चाहते हैं, और उसके बारे में जान सकते हैं। रीडिंग रेजोनेट हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। एंड चलिए स्टार्ट करते हैं जिन्होंने सबसे पहले नंबर वन चुना है। तो हेलो नंबर वन, कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद से बहुत सारा प्यार कर रहे होंगे। एंड यार खुद से प्यार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना? मैं अपनी हर वीडियो में आपसे कहती हूँ और रीडिंग में आपसे कहती हूँ कि अपनी इंपॉर्टेंस समझिए, क्योंकि मुझे पता है आप लोग क्या करते हैं ना, किसी दूसरे पर्सन के लिए अपनी अपनी हंसती खेलती लाइफ को बर्बाद कर देते हैं, उसे स्पॉइल कर देते हैं, तो वो अच्छी बात नहीं है डियर। तो चलिए देखते हैं ये पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं। ओके, देखिए डियर, ये पर्सन ना आपसे प्यार बहुत करते हैं, इनकी फीलिंग्स बहुत पॉजिटिव हैं आपको लेकर, और ये you know ये चाहते हैं कि आप अपनी तरफ से हर बार इनसे अपने प्यार का इजहार करें, मतलब आपकी फीलिंग्स शेयर करें आप इनसे खुद से, मतलब आप खुद अपनी फीलिंग इनके सामने शेयर करें। ये प्यार करते हैं आपसे, अपनी फीलिंग भी शेयर करना चाहते हैं, लेकिन स्टार्टिंग आपसे चाहते हैं। ये इस बात को जानते हैं कि आप इन्हें प्यार करती हैं या फिर करते हैं, क्योंकि इन्हें ऐसा लग रहा है कि आप अपनी फीलिंग हाइड कर रहे हैं, लेकिन जब तक आप अपनी फीलिंग इनके सामने शेयर नहीं करेंगे, ये अपनी तरफ से कुछ भी बात नहीं कहेंगे, कुछ नहीं बोलेंगे। थोड़ा ईगो है इनके अंदर, लेकिन ये जो सोच रहे हैं ना आपके लिए, बहुत अच्छा सोचते हैं, हमेशा बहुत ज़्यादा केयर करते हैं आपकी, हमेशा रिस्पेक्ट करते हैं आपकी, लेकिन ईगो होने के कारण कभी-कभी आपको हर्ट कर देते हैं। इस बात का पता आपके पर्सन को है कि हाँ मैं ईगो, मेरे अंदर ईगो है, मैं हर्ट, मतलब मैं हर्ट भी करता हूँ या करती हूँ कभी कभी, लेकिन you know अभी ये क्या सोच रहे हैं, इनके दिमाग में सिर्फ यही सवाल चल रहा है कि आप खुद से आके अपनी फीलिंग इनके सामने शेयर करें। तो वो इंतज़ार कर रहे हैं आपका, बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं आपका। इन्हें ऐसा लग रहा है कि you know past में आप दोनों के साथ बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, बहुत सारी लड़ाई झगड़े हुए हैं, जिनको लेकर आप बहुत परेशान हैं, अभी तक भी आपके दिल दिमाग से वो बातें नहीं निकल पाती हैं। तो ये बातें aapke partner के दिमाग में भी हैं, आपके पर्सन के दिमाग में भी हैं, लेकिन वो इन सबसे बाहर निकलना चाहते हैं। वो सोच रहे हैं कि जो हुआ सो हुआ, अब एक न्यू शुरुआत चाहते हैं, लेकिन नई शुरुआत की जो पहली शुरुआत है वो आपसे चाहते हैं, यानी कि आप सबसे पहले आप इनसे आकर you know मतलब अपने दिल की बात कहें, आप इनसे आकर सॉरी बोलें, तब ये अपने दिल की बात आपसे कहेंगे और सॉरी बोलेंगे, क्योंकि सॉरी फील इन्हें भी हो रहा है। एंड ये रीडिंग रेजोनेट हो रही हो तो कमेंट कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। अब हम बात करेंगे जिन्होंने नंबर दो चुना है। <clears throat> तो डियर देखते हैं आपके पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है, कैसी फीलिंग है, कैसी एनर्जी है, क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं, है ना। ये सारी बातें अब हम इस रीडिंग में देख रहे वाले हैं। ओके, ऑफ कोर्स डियर आपके पर्सन आपसे प्यार करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये पर्सन ना आपको सेल्फिश समझते हैं डियर, सॉरी बट ये आपको सेल्फिश समझते हैं। इन्हें ऐसा लग रहा है कि आप सेल्फिश हैं और आप इनका फ़ायदा उठा रहे हैं, मतलब you know आप इन्हें धोखे में रखे हुए हैं। इन्हें शक है आप पर कि आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी है। आप दोनों के बीच में ना बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हुई थी, तो इन्हें ऐसा लग रहा है कि अभी आप आपका काफ़ी टाइम से नो कॉन्टैक्ट चल रहा है, तो ये पर्सन सोच रहे हैं कि आपने अपने रिश्ते में आप आगे बढ़ चुके हैं और अब आपकी लाइफ में इनके अलावा कोई और पर्सन भी है। थर्ड पार्टी इन्वॉल्व लग रही है इन्हें डियर, थर्ड पार्टी की तरफ से इंटेंशन ज़्यादा आ रही है, इन्हें ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी है आप दोनों के बीच में, जिसकी वजह से आप दोनों का रिश्ता ख़राब हो रहा है और आप इनके पास वापस नहीं आ रहे हैं क्योंकि आपका जो दिल है you know किसी थर्ड पार्टी के लिए धड़क रहा है। तो इन्हें ऐसी फीलिंग आ रही है, इन्हें ऐसा लग रहा है कि ठीक है मुझसे गलतियाँ हुई हैं, लेकिन आपने इनसे कभी इस बात का जिक्र नहीं किया है कि आपने गलतियाँ की हैं और मैं आपसे नाराज़ हूँ, या फिर आपने इन्हें मनाने की कोशिश नहीं की या इन्हें डांटने की कोशिश नहीं की। इन्हें मतलब आप जब से आप दोनों दूर हुए हैं आप दोनों मिले नहीं हैं आपस में, तो इन्हें ऐसा लग रहा है कि ये जो भी कुछ हुआ है बहुत गलत हुआ है, बहुत ज़्यादा हार्ट फील हो रहा है, बहुत ज़्यादा दिल दुख रहा है इनका, और इन्हें ऐसा लग रहा है कि आप जो है ना आपने मूव ऑन कर लिया है, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ गए हैं, तो थोड़ा सा नाराज़ हैं आपसे और चाहते हैं कि आप अपनी फीलिंग इनसे शेयर करें। तो डियर रीडिंग रेजोनेट हुई हो तो कमेंट कीजिएगा। अब बात करेंगे जिन्होंने नंबर थ्री चुना है। तो हेलो डियर, कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद से बहुत सारा प्यार कर रहे होंगे। डियर चलिए देखते हैं कि आपके partner के मन में आपके लिए क्या है, कैसी एनर्जी है, क्या फील कर रहे हैं। ओके <coughs> देखिए डियर, आपके partner जो है ना इस वक्त बहुत परेशान है। इनका जो प्रॉब्लम हो रही है ना, हेल्थ इशू बहुत ज़्यादा है, इन्हें हेडेक बहुत ज़्यादा हो रहा है। एंड you know इनकी एनर्जी को आप पिक कर रहे होंगे, आपको भी महसूस हो रहा होगा, आपको हेडेक हो रहा होगा और आपको आज लो फील भी हो रहा होगा या फिर होने लगेगा, क्योंकि आप इनकी एनर्जी पिक ज़रूर करेंगे या फिर कर रहे होंगे इस वक्त, है ना। तो ये जो पर्सन है ना, ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपके बिना रहना मुश्किल है इन्हें, और आपके बारे में सोच सोच कर तो बहुत बुरा हाल हो जाता है इनका। जब आप एकदम से सोचने लगते हैं ना आपके लिए तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल हो जाता है। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं और कुछ लोगों का बहुत ही कम कॉन्टैक्ट है।
और you know आप लोगों का मैसेज वगैरह से भी कोई मतलब नहीं है कि ना मैसेज है, ना कॉल है, ना कुछ है, ऐसा आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका थोड़ा बहुत है है ना you know message भेजते हैं एक दूसरे को, लेकिन कभी आपके पर्सन सीन करते हैं, कभी नहीं करते, कभी आप रिप्लाई करते हैं, कभी नहीं करते। तो ये सब सिचुएशन आप दोनों की चल रही है। लेकिन आपका जो partner है ना, वो इस वक्त प्रॉब्लम में है, उन्हें टेंशन बहुत ज़्यादा हो रही है एंड वो चाहते हैं कि आप आकर उनसे अपनी फीलिंग शेयर करें, आप आकर उनसे उनके हाल के बारे में पूछें। उन्हें दुख हो रहा है कि आपने उनसे आ, उनके हाल के हालत के बारे में नहीं पूछा है, तो उन्हें इस बात का एहसास हो रहा है। उन्हें उन्हें ऐसा लग रहा है कि you know अगर आप उनके पास होते तो कितना अच्छा होता, शायद वो इतनी प्रॉब्लम में आते ही नहीं, शायद वो बीमार होते ही नहीं। तो उन्हें आपकी कमी बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है, आपके पास आना चाहते हैं वापस, आपसे जो गलतियाँ इनसे हुई हैं उनके लिए सॉरी बोलना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त उन्हें सबसे ज़्यादा ज़रूरत आपकी हो रही है, सबसे ज़्यादा कमी आपकी महसूस हो रही है। उनके दिल दिमाग में सिर्फ आप हैं और उन्हें ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं आपने उन्हें इग्नोर कर दिया है, आप उन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं अब तो। लेकिन उन्हें ऐसा लग रहा है कि क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि जब तक आप आकर उनके पास अपने दिल का हाल ना बता दें तब तक उन्हें शांति नहीं मिलने वाली है। वो बहुत परेशान लग रहे हैं, अपसेट लग रहे हैं, चिड़े चिड़े हो गए हैं, you know हर जगह से टेंशन टेंशन, परिवार वालों में से किसी से सही से बात नहीं कर रहे, लड़ाई झगड़ा चल रहा है एंड you know सबसे ज़्यादा गुस्सा उस इंसान पर आ रहा है जिसकी वजह से आप दोनों अलग हुए। आप लोग मैरिड हो सकते हैं ना, जी एफ बी एफ हो सकते हैं, आपका कोई भी रिलेशन हो सकता है, लेकिन अभी ये पर्सन उस इंसान को सबसे ज़्यादा गालियाँ दे रहा है, मतलब you know बहुत ज़्यादा, जिसने आप दोनों को अलग किया है। आपसे बहुत प्यार करते हैं और चाहते हैं कि आपकी लाइफ में वापस आ जाएं। एंड ये रीडिंग रेजोनेट हो रही हो तो कमेंट कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.